Myself Manisha Bairagi, welcome to MLT Education Point. अभी हम बात कर रहे थे histopathology के बारे में, जिसमें से हमने introduction of histopathology previous lecture में डिस्कस किया था। इसी प्रकार आज का हमारा टॉपिक है फर्स्ट फिक्सेटिव के या fixation के बारे में। मैंने आपको बताया था कि टिश्यू प्रोसेसिंग होती है, उसमें सबसे पहले जो आता है हमें fixation करना रहता है, इसीलिए आज fixation सबसे पहले हम पढ़ेंगे। तो क्या होता है फ्रेंड fixation, ठीक है, इंट्रोडक्शन देखते हैं। सबसे पहले tissue is removal from body, it will become decompose. यानी कि जब हम क्या कोई भी टिश्यू हमारी बॉडी से निकालते हैं, जब हमें कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो हम वहाँ से क्या करेंगे, किसी टिश्यू को रिमूव करते हैं, ठीक है। तो वो टिश्यू वहाँ से निकालने के बाद अगर हम उसे रूम टेम्परेचर पे रख देते हैं तो उसके डिकम्पोज होने के यानी कि सड़ने के चांसेस जो है वो ज़्यादा रहते हैं। इसीलिए हम एक केमिकल सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं जिसमें वो टिश्यू बॉडी से रिमूव करने के बाद उसमें डालते हैं और यही प्रोसेस क्या कहलाती है, fixation कहलाती है। देखते हैं फ्रेंड्स आगे क्या लिखा है, tissue is remove from body. वही बात है कि बॉडी से जब टिश्यू को हम रिमूव करते हैं तो इट विल बीकम डिकम्पोज, यानी कि वो क्या हो जाता है, सड़ना जो है वो शुरू हो जाता है, ठीक है। To preserve natural state of tissue is immediately placed into chemical solution called fixing या फिर fixation. यानी कि हमने क्या किया, बॉडी से उस टिश्यू को रिमूव कर लिया, अब हमें उसे क्या करना है कि इमीडिएटली रखना है किसमें, एक केमिकल सॉल्यूशन जिसे हम क्या कहेंगे, फिक्सिंग या fixation की प्रोसेस जिसे हम कहते हैं। यानी कि जब मतलब जैसे ही हम बॉडी से टिश्यू को रिमूव किया, हमें उसे इमीडिएटली तुरंत उसको कहाँ रखना है, वो फिक्सिंग केमिकल सॉल्यूशन जो है उसमें रखना है। क्यों, उसके प्रिजर्व नेचुरल स्टेट, उसका नेचुरल स्टेट यानी कि उसकी बायोलॉजिकल मटेरियल जो है सेल के, उसका स्ट्रक्चरल, उसकी मार्फोलॉजी जो है जैसी है वैसी ही बनी रहे, इसीलिए, ठीक है। आगे देखते हैं, prevent tissue cell morphology and structural detail. मैंने अभी बताया कि जो सेल जो है हमारा टिश्यू जो हमने रिमूव कर लिया है तो सेल से मिलकर क्या बना हुआ होता है, टिश्यू बना हुआ होता है। तो टिश्यू के अंदर क्या प्रेजेंट है, बहुत सारी सेल प्रेजेंट है, तो ठीक है, वो prevent tissue and cell morphology, उस टिश्यू को और उस सेल की मार्फोलॉजी जो कि टिश्यू के अंदर प्रेजेंट है, जो कि सेल से मिलकर जो टिश्यू बना हुआ है, ठीक है, तो उसकी मार्फोलॉजी को, उसकी स्ट्रक्चरल डिटेल को, यानी कि उसके साइज, शेप, ठीक है, तो उस सबको क्या करे, प्रिजर्व करके रखे या प्रिजर्व करे या फिर प्रिवेंट करता है ताकि वो खराब नहीं हो, उसके बायोलॉजिकल मटेरियल जो भी अंदर प्रेजेंट है वो उनको प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। प्रिवेंट autolysis एंड प्यूट्रिफिकेशन, जो टिश्यू है उसको हमें बचाना है किससे, autolysis और प्यूट्रिफिकेशन, तो, तो हमें किसका यूज करना होगा, फिक्सेटिव का, और जिस प्रोसेस को क्या कहते हैं, फिक्सिंग या फिर fixation. ओके फ्रेंड्स, देखते हैं autolysis और प्यूट्रिफिकेशन होता क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं autolysis की। तो it is a lysis of cell by enzymatic action as a result rupture lysosome.
यानी कि इसमें क्या होता है, इट इज लाइसिस ऑफ, यानी कि इसके कारण क्या हो, इसमें क्या होता है कि जो हमारी सेल है उसका क्या होता है, लाइसिस हो जाता है, यानी कि ब्रेकडाउन होने लग जाता है। उसके अंदर जो भी मटेरियल प्रेजेंट है, जो भी पार्टिकल प्रेजेंट है, उन सबका क्या होता है, ब्रेकडाउन होने लग जाता है। और अगर यदि सेल के अंदर जो भी आ, हमारे प्रोटीन वगैरह सब प्रेजेंट है, तो वो अगर ग्लाइकोप्रोटीन, अमीनो एसिड जो भी इससे मिलकर बना हुआ है, तो ये सब इनका ब्रेकडाउन होने लग जाएगा। तो क्या होगा, हमारी सेल का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। और वो किसके कारण होता है, बाय एंजाइमेटिक एक्शन। और हाँ, अगर सेल का कोई मतलब नहीं है तो टिश्यू का फॉर्मेशन भी नहीं होगा, टिश्यू भी नहीं बनेगा। तो सेल खराब हुई तो ऑब्वियसली टिश्यू भी खराब होना ही है, ठीक है। और ये किसके कारण होता है, एंजाइमेटिक एक्शन के के कारण होता है। कौन से एंजाइम के कारण होता है, तो हाइड्रोलेज एंजाइम के कारण होता है। कौन से एंजाइम, हाइड्रोलेज एंजाइम, जो कि प्रेजेंट होता है कहाँ पे, लाइसोसोम में, ठीक है। तो उसके कारण क्या होता है कि लाइसोसोम जो है हमारा वो रेप्चर हो जाता है, क्योंकि लाइसोसोम को क्या कहते हैं, सुसाइडल बैग भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, हमारी आ, सेल भी ब्रेकडाउन होगा, रेप्चर हो जाएगा लाइसोसोम। ये सब किसके कारण होगा, हाइड्रोलेज एंजाइम के कारण। ये एंजाइम प्रेजेंट होता है किसमें, लाइसोसोम में, ठीक है फ्रेंड्स। आगे बात करते हैं, ये तो हो गया autolysis, जिसमें कि लाइसिस हो रहा है किसका, या ब्रेकडाउन हो रहा है किसका, सेल का। अब प्यूट्रिफिकेशन क्या हो रहा है इसमें, द ब्रेकडाउन ऑफ टिश्यू। इसमें ब्रेकडाउन या लाइसिस हो रहा था सेल का, और इसमें होता है टिश्यू का, बाय बैक्टीरियल एक्शन। किसके द्वारा होता है, बैक्टीरियल एक्शन। कोई भी चीज जो बाहर पड़ी है, ठीक है, हमारी जिस घर में भी बहुत सारी चीज़ें रहती है तो उस पर बैक्टीरिया अटैक अटैक करते हैं, तो वो क्या है, ज़्यादा टाइम तक हमें उसे नहीं रख पाते हैं, ख़राब होने लग जाती है। तो उसी प्रकार इसमें भी होता है कि जो टिश्यू को यदि हम बाहर रख देते हैं, क्योंकि उसमें लिक्विड कंटेन होता है, ठीक है, तो बाय बैक्टीरियल एक्शन के द्वारा क्या होगा, उसका ब्रेकडाउन होगा टिश्यू का, और वो सड़ना सड़ने लग जाएगा, उसका डिकम्पोज होने लग जाएगा। और ऑफन फॉर्मेशन ऑफ गैस, यानी कि और उसके कारण क्या होगा, गैस का फॉर्मेशन होने लग जाएगा, ठीक है। एम देखते हैं कि मेन जो है वो एम उद्देश्य क्या होता है fixation का। If a fresh tissue kept at room temperature it will liquefied due to autolysis and putrefaction. यानी कि हमने जब टिश्यू क्या है बॉडी से रिमूव कर लिया और उसे रूम टेम्परेचर हमने छोड़ दिया ऑन स्टैंडिंग, तो उसमें क्या हो रहा है, autolysis और प्यूट्रिफिकेशन के कारण क्या होने लग जाएगा, वो लिक्विफाइड हो जाएगा। और अगर लिक्विड कंटेंट ज़्यादा हो तो ऑब्वियसली उसमें बैक्टीरियल कंटेंट जो है या सड़ने के चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, ठीक है। तो सबसे मेन फंक्शन होता है इसका प्रिजर्व करना autolysis और प्यूट्रिफिकेशन से। सेकेंड इसका काम होता है preserve tissue is in like manner as possible, यानी कि जो टिश्यू हमारा हमने बॉडी के अंदर से निकाला है तो वो जैसा है वैसा ही रहे जब तक हम उसकी स्टेनिंग करके माइक्रोस्कोपी ना कर लें, ठीक है। तो अगर हम ने बॉडी से हमारे टिश्यू को रिमूव कर लिया है तो वो क्या होगा, अगर हम उसे रूम टेम्परेचर पर छोड़ देंगे तो वो डिकम्पोज होने लग जाएगा और उसके सारे के अंदर जो है उसके बायोलॉजिकल मटेरियल जो भी है अंदर के वो क्या होंगे, वो ख़राब होने लग जाएंगे और उस टिश्यू का कोई महत्व ही नहीं बचेगा। तो हम उसकी स्टैनिंग, प्रिपरेशन, उसकी विजुअलाइजेशन कैसे करेंगे, हम, हमें उसमें कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो वो जो टिश्यू हमने बॉडी से निकाला है एज लाइक इस मैनर, यानी कि वो जैसा है वैसा ही बना रहे, उसके सारे कंटेंट, उनके कंपोनेंट जो है वो टिश्यू के वो जैसे ही रहे जैसे जब हमारी वो बॉडी के अंदर था। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, fixation का यूज़ करते हैं। तो इसका मेन फंक्शन एक और ये भी होता है, और उसका फंक्शन होता है preserve chemical constituent of tissue, यानी कि टिश्यू के अंदर जो भी केमिकल कंस्टिट्यूएंट, ग्लाइकोप्रोटीन हो गया, एमिनो एसिड हो गया, तो ये सब क्या है, केमिकल कंस्टिट्यूट है, तो उनको प्रिजर्व रखना इसका मेन फंक्शन ये भी होता है। और ताकि हम क्या कर सके, जो अगर उसके केमिकल कंस्टिट्यूट जो है वो टिश्यू के अगर प्रिजर्व होंगे प्रिवेंट करने के लिए, अगर वो वैसे ही बने रहेंगे तो जब हम हिस्टोकेमिकल स्टडी जब करते हैं टिश्यू की, जैसे माइक्रो, ये माइक्रोकेमिकल या cytological fixative, micro anatomical fixative, histochemical fixative, सब अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फिक्सेटिव होते हैं जो अलग अलग यूज़ किए जाते हैं। जब केमिकल स्टडी हम करते हैं टिश्यू की तो उसमें हिस्टोकेमिकल फिक्सेटिव जो है वो यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो वो अच्छे से हो सके इसीलिए ये प्रिजर्व करके रखता है किसकी, टिश्यू के केमिकल कंस्टिट्यूएंट को। सेकेंड है हार्डनिंग फॉर सॉफ्ट टिश्यू, यानी कि हार्डनिंग करता है, जैसे कोई सॉफ्ट टिश्यू या लाइक ब्रेन एंड इंटेस्टाइन, उनमें वो क्या होते हैं, थोड़े सॉफ्ट होते हैं, तो उसमें क्या होते हैं कि लिक्विड कंटेंट ज़्यादा होने के कारण उसमें मैंने अभी बताया कि लिक्विफाइड हो जाते हैं, तो अगर लिक्विड कंटेंट उसमें ज़्यादा होगा तो उसमें सड़ने की जो है वो चांसेस ज़्यादा होते हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का चांसेस भी ज़्यादा होता है। तो उसको क्या करता है, ये हार्डनिंग प्रोवाइड करता है, like example brain and intestine, brain and intestine, clear है। हम्म, नेक्स्ट है सॉलिडिफिकेशन, यानी कि convert semi fluid to semi solid. वही बात है जो मैंने अभी बताई हार्डनिंग में, कि हार्डनेस प्रोवाइड करता है जो फ्लूइड है तो उसको क्या करेगा, सेमी सॉलिड के सॉलिड में कन्वर्ट कर देगा, सॉलिड के स्टेट में लाता है, ठीक है। जो सेमी सेमी सॉलिड स्टेट से सोमी सॉरी सेमी फ्लूइड स्टेट से सेमी सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट करता है। और staining effect, intensify staining characteristic, यानी कि जब हम स्टेनिंग करते हैं किसी भी टिश्यू की तो उसकी उसके कैरेक्टरिस्टिक को क्या करता है, इंक्रीज करता है या इंटेंसिफाई करता है, उसको उसकी तीव्रता को बढ़ाता है, ताकि हम विजुअलाइजेशन कर सकें उसके अलग अलग पार्ट जो प्रेजेंट होते हैं टिश्यू में, तो हमें क्लियरिटी उसमें दिखाई दे। तो इसीलिए जैसे फॉर्मेल्डिहाइड हो गया, तो फॉर्मेल्डिहाइड का यूज़ हेमेटॉक्सिलिन में किया जाता है उसकी इंटेंसिफाई को बढ़ाने के लिए, है ना। जैसे कि अगर कंपेयर करें हम फॉर्मेल्डिहाइड को ऑस्मिक एसिड से, तो ऑस्मिक एसिड जो होता है वो आ, क्या मतलब कमज़ोर होता है फॉर्मेल्डिहाइड से। लाइक जैसे कि अगर ऑस्मिक एसिड हम यूज़ करते हैं स्टैंडिंग में, तो उसके मतलब बजाय फॉर्मेल्डिहाइड अगर हम यूज़ कर रहे हैं हेमेटॉक्सिलिन में, तो वो उसकी इंटेंसिफाइड को ज़्यादा बढ़ाएगा, ठीक है। तो हमें ये ये चीज़ें इसमें ध्यान में रखनी है। और भी जैसे कि आ, कुछ जो है हमें फिक्सेटिव है वो चीप यूज़ करने चाहिए, एक्सपेंसिव नहीं हो, ज़्यादा सस्ते हो, थोड़े नॉन टॉक्सिक हो, तो इस प्रकार के फिक्सेटिव इसका एम ये है। अब हम बात करते हैं इस आगे बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ फिक्सेटिव के बारे में कि फिक्सेटिव की प्रॉपर्टी जो है वो क्या होती है या कैसी होनी चाहिए, ठीक है। Penetration of fixative is done by immersion in fluid, यानी कि हम पेनिट्रेशन कैसे करवाएंगे फिक्सेटिव का, इमर्स, इमर्स्ड इन फ्लूइड, यानी कि हम क्या करेंगे उस टिश्यू को क्या करेंगे, जो फ्लूइड है हमारा केमिकल सॉल्यूशन जो है उसमें डाल देंगे, ठीक है। Penetration of fixative is done by immersed in fluid, ठीक है। और किसका करवाएंगे, टिश्यू का। All fixative should be soluble in water, यानी कि सारे फिक्सेटिव जो हम यूज करते हैं, ठीक है, जो भी रिएजेंट यूज करते हैं वो सारे सोल्यूबल होने चाहिए किसमें, वाटर में, क्योंकि जब हम स्टैनिंग करते हैं तो क्या करते हैं, उस वाटर से हम उसे वॉश करते हैं, इसीलिए क्या है कि वो इससे सॉल्यूबल होना चाहिए, ताकि क्या है कि अगर वाटर से इसमें सॉल्यूबल नहीं होंगे तो वो क्या है कि उसकी स्टैनिंग प्रॉपर नहीं होगी और विजुअलाइजेशन प्रॉपर नहीं होगा, इसीलिए वो सॉल्यूबल होना चाहिए किसमें, वाटर में। Concentration of fixative is isotonic, यानी कि जो फिक्सेटिव हम यूज़ कर रहे हैं उसकी कंसंट्रेशन कैसी होनी चाहिए, आइसोटोनिक होनी चाहिए, जो कि क्या होगी, नॉर्मल होगी किसके लिए, सेल के लिए। इसमें ना सेल जो है वो स्वेलिंग होगी ना ही श्रिंकिंग होगी, उसका नॉर्मल कंडीशन जो है सेल की वो ही बनी रहेगी अगर आइसोटोनिक होगी। और अगर आइसोटोनिक नहीं होगी और हाइपोटोनिक या हाइपरटोनिक होगी, वो क्या होता है मैं अभी आगे आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। रिएक्शन, रिएक्शन में देखेंगे मोस्ट फिक्सेटिव जो है वो एसिडिक नेचर के होते हैं और एसिडिक नेचर के ही होने चाहिए। जो भी फिक्सेटिव हम यूज़ कर रहे हैं वो एसिडिक होनी चाहिए, जिसका पीएच कितना होना चाहिए नॉर्मली सिक्स टू एट, थोड़ा बहुत वेरिएशन सब में हो सकता है। जो अदर फिक्सेटिव हम यूज़ करेंगे उसमें सबका पीएच जो है वो <clears throat> अलग अलग होता है, बट सिक्स टू एट जो है वो नॉर्मली होना चाहिए, इसके बीच में होना चाहिए, वरना नहीं तो क्या होगा कि वो <clears throat> कुछ सॉरी <clears throat> कुछ फिक्सेटिव जो होते हैं वो क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज हो जाते हैं, यानी कि बेअसर हो जाते हैं जब हम उसका आ, उसका fixation करते हैं। तो इसीलिए क्या अगर एसिडिक होंगे जैसे न्यूट्रलाइज हो जाएगी, जैसे फॉर्मेल्डिहाइड है तो वो हाइड्रोक्सी के हाइड्रो कार्बोक्सिल या calcium carbonate, sorry calcium carbonate के द्वारा क्या होते हैं, ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। तो इसीलिए क्या हमें हमें एसिडिक जो है वो यूज करना चाहिए। अमाउंट ऑफ फिक्सेटिव कितना होना चाहिए लगभग, जब हम उसमें फ्लूइड में सॉल्यूशन में डालते हैं उस टिश्यू को, तो कितना लगभग टिश्यू सॉरी फिक्सेटिव हमें लेना चाहिए, पंद्रह से बीस टाइम ऑफ टिश्यू, यानी कि जो टिश्यू हमने लिया है उसे पंद्रह से बीस गुना लेना चाहिए। ये मैंने इंट्रोडक्शन में भी आपको बताया था। साइज कितनी होनी चाहिए नॉर्मल टिश्यू की, तो होनी चाहिए three to five M M thick, ना इससे ज़्यादा होनी चाहिए और ना इससे कम होनी चाहिए। अगर ज़्यादा होगी तो वो पेनिट्रेशन में उसकी प्रॉब्लम आएगी, टिश्यू जो फ्लूइड जो है वो टिश्यू के अंदर पूरा जा नहीं पाएगा <clears throat> और कहीं कहीं से और वापस से वो डिकम्पोज होना शुरू हो जाएगा। अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज हो गया, अब बात करते हैं फैक्टर अफेक्टिंग, यानी कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर है जो कि टिश्यू को अफेक्ट कर सकते हैं fixation में, ठीक है। फर्स्ट देखते हैं पीएच। मैंने अभी बताया कि नॉर्मल पीएच जो है वो फिक्सेटिव का सिक्स टू एट होना चाहिए, जो कि एसिडिक इन नेचर का होता है। नेसेसरी फॉर केमिकल रिएक्शन, जो भी केमिकल रिएक्शन हमारी होती है तो वो एसिड बेस या न्यूट्रल, एसिड बेस या न्यूट्रल के बेस पे ही होती है, ठीक है। तो <clears throat> नॉर्मली क्या होना चाहिए, एसिडिक होना चाहिए, ठीक है, ताकि हमारा केमिकल रिएक्शन जो हो रही है वो प्रॉपरली हो सके। ऑस्मोलैरिटी क्या हो, कितनी होनी चाहिए, ऑस्मोलैरिटी क्या होता है, इफ हाइपोटोनिक सेल जो है वो स्वेलिंग हो जाएगी। मैंने अभी बताया कि कंसंट्रेशन यानी कि ऑस्मोलैरिटी आइसोटोनिक होनी चाहिए सॉल्यूशन की, ठीक है। अगर वो हाइपोटोनिक होगी, हाइपो मतलब क्या होता है कि कम, यानी कि सॉल्यूशन की मात्रा अगर कम होगी और हमारी सेल है उसमें फ्लूइड की मात्रा ज़्यादा होगी, तो ऑस्मोलैरिटी का नियम है कि जो कम है, कम है वो ज़्यादा की तरफ जाएगा, कम ज़्यादा की तरफ जाएगा। तो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में कि ये सॉल्यूशन है, ये हमारी सेल है, इसमें क्या है, ये हाइ, ये क्या है, हाइपो हुए, <clears throat> यहाँ पे क्या है, सॉल्यूशन की मात्रा कम है और इसमें क्या है, ज्यादा है, तो ये कम जो है वो ज्यादा की तरफ मूव करेगा, ठीक है। तो अगर ये सॉल्यूशन सारा इसमें चले जाएगा जो बचा हुआ है, तो सेल की साइज क्या होगी, बढ़ने लग जाएगी। और अगर ऐसा होता है कि जैसे हमने क्या हुआ, यहाँ पे सॉल्यूशन की मात्रा क्या है, हाइपर है, ठीक है, क्या है, हाइपर है, यानी कि सॉल्यूशन की मात्रा ज्यादा है और जो सेल है उसमें सॉल्यूशन की मात्रा क्या है, फ्लूइड की मात्रा कम है। तो मैंने अभी बताया कि वो ज्यादा जो है वो, सॉरी कम जो है वो ज्यादा की ओर जाएगा। तो यहाँ पे सेल का सॉल्यूशन जो है वो किस तरफ आएगा, सॉल्यूशन की तरफ। तो सेल की साइज क्या है होगी, छोटी होने लग जाएगी, क्योंकि इसका सारा न्यूट्रिएंट जो है वो इसमें जा रहा है, ठीक है। तो सारा न्यूट्रिएंट जा रहा है तो वो सिकुड़ने लग जाएगी, और इसका सारा न्यूट्रिएंट सेल में जा रहा था, तो न्यूट्रिएंट बढ़ेगा तो ऑब्वियसली सेल की साइज भी बढ़ेगी, ठीक है। तो ना हाइपोटोनिक होनी चाहिए और ना ही हाइपरटोनिक हो जाए होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए, आइसोटोनिक होनी चाहिए। एक मिनट में पानी पी लेती हूँ। हाँ, अब बात करते हैं टेम्परेचर की। तो टेम्परेचर कितना होना चाहिए, रूटीनली जो है हम रूम टेम्परेचर पे सारी प्रोसेस करते हैं fixation की, बट अगर हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी का यूज़ कर रहे हैं तो हम zero to zero to four degree Celsius पे हम fixation की प्रोसेस जो है वो करते हैं, यदि हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी का यूज़ करते हैं तो। और अगर रूटीनली जो है वो हम रूम टेम्परेचर पे ही करते हैं, ठीक है। पेनिट्रेशन यानी कि हमारे डिपेंड होता है हमारी टिश्यू की साइज कितनी है, तो one to four M M thick जो है वो नॉर्मली होनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होगी तो भी अगर उसके पेनिट्रेशन में प्रॉब्लम आएगी, और अगर कम होगी तो जब हम माइक्रोटोम की कटिंग करते हैं तो उसमें वो टिश्यू क्या है वो पूरी तरीके से कट हो जाता है और हमें विजुअलाइजेशन उसमें प्रॉपर नहीं होता है, ठीक है। और ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, मैक्सिमम जो है वो twelve to twenty four hour होता है।
बट थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है। सारे फिक्सेटिव का जो है वो ड्यूरेशन थोड़ा डिफरेंट होता है, अलग-अलग होता है, कोई छः घंटे, कोई चार घंटे, कोई दो घंटे। तो मैक्सिमम जो है वो ट्वेल्व टू ट्वेंटी फोर आवर होता है। अगर हम इसे लॉन्ग पीरियड में रखते हैं तो वो सेल क्या है वो श्रिंकेज होने लग जाएगी और ख़राब हो जाएगी, ठीक है, तो उसकी स्टैंडिंग जो है वो प्रॉपर नहीं होगी। अब हम बात करते हैं रिएजेंट यूज्ड एज fixation, यानी कि कौन-कौन से रिएजेंट जो है वो फिक्सेटिव या fixation के रूप में यूज किए जाते हैं। तो सबसे मोस्ट कॉमन फिक्सेटिव जो होता है वो होता है फॉर्मेल्डिहाइड। कौन सा होता है फ्रेंड्स? फॉर्मेल्डिहाइड मोस्ट इंपॉर्टेंट है point of view main exam and competition exam, ठीक है। तो मेन कॉमन फिक्सेटिव कौन सा होता है? फॉर्मेल्डिहाइड, जो कि 40% यूज किया जाता है। एग्जाम में 40%, 10% कुछ भी दे सकते हैं, तो हमें 40% जो इसका राइट ऑप्शन होगा तो वो करना है। These are cross linking fixative, तो ये कौन सा होता है? क्रॉस लिंकिंग फिक्सेटिव होता है, यानी हमारा प्रोटीन जो होता है, ये क्रॉस लिंकिंग करता है किसको? प्रोटीन को, ठीक है। हमारे टिश्यू के अंदर जो है जितने भी सारे कंपोनेंट होते हैं तो उनको क्या करता है ये एक दूसरे से ऐसे बाइंड करने लग जाता है, जैसे यहाँ से निकला तो ये क्रॉस लिंकिंग यानी कि इसको बीच में क्या है वो बाइंडिंग कर लेगा, ताकि हमारा पेनिट्रेशन जो है वो fixation का वो प्रॉपर हो या अच्छे से हो, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, it is a gas but soluble in water. Formaldehyde की हाइट क्या है? एक गैस है बट ये सॉल्यूबल होता है वाटर में। मैंने अभी बताया कि जो हमारे फिक्सेटिव जो है वो should be soluble in water, water में सॉल्यूबल होने चाहिए ताकि हम स्टैनिंग करें तो उसका, उसकी स्टैनिंग जो है वो प्रॉपर हो सके जब हम इसकी वॉशिंग करते हैं, रिंस करते हैं, ठीक है। तो ये गैस है लेकिन सॉल्यूबल होता है वाटर में, तो ये इसका बेस्ट एडवांटेज इसका है किसका? फॉर्मेल्डिहाइड का। आगे है some enzyme can be demonstrated in formalin fixed tissue, यानी कि कुछ एंजाइम जो है वो डेमोन्स्ट्रेशन होते हैं फॉर्मेलिन में फिक्स्ड टिश्यू। वैसे तो फॉर्मेल्डिहाइड का यूज जो है वो बहुत सारी चीज़ों का रूटीनली रूटीनली यूज किया जाता है, ठीक है। तो fixation में मोस्ट कॉमन यूज किया जाता है, इसलिए आ, कोई पर्टिकुलर इसके लिए हमने नहीं बताया है, बट सम एंजाइम जो है इसमें भी डेमोन्स्ट्रेशन कर सकते हैं। It oxidize to form formic acid if it kept for long period standing, so it should be neutralize by phosphate calcium carbonate, यानी कि ये क्या है ऑक्सीडाइज्ड हो जाता है, ऑक्सीडाइजेशन हो जाता है और फॉर्म करता है किसका? फॉर्मिक एसिड का। कब? जब हम इसको स्टैंडिंग पे रखते हैं लॉन्ग पीरियड के लिए कूल्ड प्लेस में, कूल प्लेस में यहाँ पे लिखा है मैंने कूल प्लेस, ठीक है। तो अगर हम इसे स्टैंडिंग रखते हैं नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे भी अगर रखते हैं तो ये इसका ऑक्सीडाइजेशन हो जाता है। ऑक्सीडाइजेशन क्या होता है फ्रेंड्स? अगर कोई भी केमिकल रिएक्शन हो रही है तो उसमें ऑक्सीडाइजेशन और रिडक्शन होता ही है। ऐसा नहीं है कि केवल ऑक्सीडाइजेशन होता है और रिडक्शन नहीं होता है। अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो रिडक्शन भी होगा। ऑक्सीडेशन में क्या होता है कि ऑक्सीजन जो है वो ऐड होती है, ठीक है, और रिडक्शन में क्या होता है कि जो हमारी ऑक्सीजन है वो रिलीज होती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन जैसे ही ऐड होगी ये फॉर्मेशन करेगा किसका, फॉर्मिक एसिड का। कब? जब हम इसे लॉन्ग पीरियड पे रख देंगे स्टैंडिंग के लिए, स्टैंडिंग पे रख देंगे, ठीक है।
और उसके कारण क्या होगा, so it should be neutralise by phosphate, और उसके कारण ये न्यूट्रलाइज हो जाता है। अगर हम इसका न्यूट्रलाइजेशन करते हैं किसके द्वारा, फास्फेट कैल्शियम कार्बोनेट के द्वारा। फॉर्मेल्डिहाइड का न्यूट्रलाइजेशन होता है किससे, फास्फेट कैल्शियम कार्बोनेट से। क्लियर है फ्रेंड्स। आगे बात करते हैं टेन परसेंट फॉर्मेलिन। अगर हम इसको वाटर में सॉल्यूबल हो जाता है, वाटर में इसका सॉल्युबिलेशन होता है, ठीक है, तो ये वाटर में जब सॉल्यूबल होगा तो इसे टेन परसेंट फॉर्मेलिन भी कहते हैं। जब हम फिक्सेटिव के रूप में इसे यूज करते हैं तो इसे टेन परसेंट फॉर्मेलिन के रूप में यूज किया जाता है। तो ten percent formalin become cloudy when store at cool place due to paraformaldehyde, यानी कि हम इसे स्टोर करते हैं यदि कूल प्लेस पे, ठंडे प्लेस पे, किसको, टेन परसेंट फॉर्मेलिन को, तो ये क्या होगा, क्लाउडी हो जाएगा। किसके कारण, पैराफॉर्मेल्डिहाइड। अगर कूल प्लेस पे रखेंगे तो पैराफॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा और जिसके कारण क्या होगा, ये टेन परसेंट फॉर्मेलिन जो है वो क्लाउडी हो जाएगा। क्लियर है। अब ये तो हो गया हमारा फॉर्मेल्डिहाइड के बारे में, जो कि एक रिएजेंट है, हमने यूज किया था किसके लिए, fixation के लिए। fixation जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का होता है, लेकिन ये रिएजेंट जो है उसमें यूज किया जाता है। जैसे माइक्रो एनाटॉमिकल फिक्सेटिव में कौन कौन से रिएजेंट यूज किया जाते हैं तो उनको अलग अलग उनके काम बताए गए हैं। ठीक है, एल्कोहल में देखते हैं, सेकेंड रिएजेंट है हमारा alcohol. It is a precipitating fixative. मैंने अभी बताया ये क्या कर रहा था, क्रॉस लिंकिंग कर रहा था, और ये क्या करेगा, प्रिसिपिटेशन फॉर्म करेगा। ठीक है, ये क्या करेगा, ये भी बाइंडिंग का काम ही करता है, बट ये इसमें थोड़ा सा डिफरेंस ये रहता है कि उसके ग्लाइकोप्रोटीन, अमीनो एसिड वगैरह जो है सारे इसमें प्रेजेंट, तो उनको क्या है अच्छे से बाइंडिंग कर लेता है और उसकी वजह से पेनिट्रेशन जो है वो प्रॉपर हो जाता है। ठीक है, it is a reducing agent. जिस प्रकार से ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट था, मैंने भी बताया है कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हर में हर जो भी केमिकल रिएक्शन प्रोसेस होती है उसमें होता है, जिसमें क्या होता है ऑक्सीजन ऐड हो रही थी और इसमें ऑक्सीजन जो है वो क्या होगी, रिमूव होगी। ठीक है, तो ये क्या है, एक रिड्यूसिंग एजेंट है और ये क्या है, एक दूसरे को कंपेयर करके पढ़ोगे तो वो ज़्यादा बेटर है समझने के लिए भी और लॉन्ग टाइम तक याद रखने के लिए भी। ठीक है, इट इज, ये क्या है, एक रिड्यूसिंग एजेंट है और ये क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ये क्या कर रहा था, क्रॉस लिंकिंग, और ये क्या करेगा, पेनिट्रेशन। ठीक है, उसके बाद करेगा penetrate rapidly with other fixative, यानी कि हम अल्कोहल को किसी अदर फिक्सेटिव के साथ अगर यूज करते हैं, एग्जाम्पल है मैंने लिखा है कार्नियोस फिक्सेटिव जो कि साइटोलॉजिकल फिक्सेटिव है, अगर इसके साथ हम इसे यूज करते हैं तो ये क्या करेगा, बेटर पेनिट्रेशन जो है वो उसका करता है। अगर और जो अदर फिक्सेटिव है जो कि प्रेसिपिटेटिंग फिक्सेटिव है उनके बारे में अब हम डिस्कस करते हैं आगे कि प्रेसिपिटेटिंग फिक्सेटिव जो है वो कौन कौन से हैं। हम्म, तो एल्कोहल में हमने पढ़ा था कि वो क्या है, प्रेसिपिटेटिंग फिक्सेटिव है, और एल्कोहल के अलावा और कौन से प्रेसिपिटेटिंग फिक्सेटिव है, तो वो है एथेनॉल, मेथेनॉल, एसिटोल, जो कि एल्कोहल के कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट हमारा है एथेनॉल। ये किसके लिए यूज किया जाता है, इम्यूनोफ्लोरेसेंस स्कोपी हम जब करते हैं, ठीक है, तो उसमें इसका यूज किया जाता है। और हिस्टोकेमिकल मेथड जितने भी हमारे यूज करते हैं उसमें जैसे वेपर स्टेनिंग में फॉर्मेल्डिहाइड, ग्लूटेराल्डिहाइड, ये सब हिस्टोकेमिकल के लिए भी यूज किया जाते हैं, यानी कि जो हमारा टिश्यू है उसकी केमिकल स्टडी के लिए, ठीक है, उसकी केमिकल कंस्टिट्यूट या केमिकल कंपोनेंट के लिए। टू डिटेक्ट सर्टेन एंजाइम, जो कि एंजाइम को सर्टेन यानी कि कुछ एंजाइम को डिटेक्ट करने के लिए यूज की जाती है कौन सी, हिस्टोकेमिकल और इम्यूनोफ्लोरेसेंस मेथड, जिसमें हम यूज करते हैं किसका, एथेनॉल का, ठीक है। जो main main important important point है बस मैंने वही आपको बताए हैं, ठीक है। तो इसमें आ, कुछ भी छोड़ने जैसा या आ, मिस करने जैसा नहीं है। तो आगे बात करते हैं मेथेनॉल, ये किसके लिए यूज़ किया जाता है, जो प्रीवियस हमारी एग्जाम हुई थी ग्रुप फाइव की 2017 में, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि मेथेनॉल का यूज़ जो है वो फिक्सेटिव का किसके लिए किया जाता था, तो उसका राइट ऑप्शन जो था वो बोन मेरो था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, फिक्सेटिव में से एक क्वेश्चन तो चाहे कोई सी भी एग्जाम हो, एनसीएल हो, ग्रुप फाइव हो, एनएचएम हो, उसमें से एक क्वेश्चन जो है वो फिक्सेटिव में से बनता ही है, ठीक है। तो रट लो इसको भी, और रट नहीं सको तो याद करो, केमिकल के नाम है, आप याद तो कर नहीं सकते, इसकी कोई ट्रिक तो होती नहीं है, तो इनके नाम तो आपको याद ही करने पड़ेंगे। देखते हैं यूज्ड फॉर, एक तो किसके लिए, या तो ब्लड के लिए, ब्लड का स्मीयर जो बनाते हैं उसके लिए, या फिर बोन मेरो का स्मीयर जब हम बनाते हैं या बोन मेरो की स्टैनिंग जब हम करते हैं तो उसके fixation के लिए हम मेथेनॉल का यूज करते हैं। एसीटोन, एसीटोन का यूज किसके लिए किया जाता है, कोल्ड एसीटोन यूज किया जाता है किसके लिए, यह भी हिस्टोकेमिकल डेमोन्स्ट्रेशन के लिए यूज किया जाता है। सम टिश्यू एंजाइम, टिश्यू के टिश्यू में जो एंजाइम प्रेजेंट होते हैं उनको डेमोन्स्ट्रेटेड या उनको डिटेक्ट करने के लिए हिस्टोकेमिकल मेथड यूज की जाती है, जिसमें हम एसीटोन का यूज करते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं जैसे कौन कौन से एंजाइम हो गए, वो हो गए फास्फेटेज या फिर लाइपेज, ठीक है। अब बात करते हैं मर्क्यूरी क्लोराइड। मर्क्यूरी क्लोराइड भी क्या है, एक फिक्सेटिव का रिएजेंट है, रिएजेंट यूज करते हैं फिक्सेटिव में। इसका फॉर्मूला होता है एच जी सी एल टू। इसका it is a protein precipitating, ये कौन सा है, ये भी प्रोटीन प्रेसिपिटेटिंग है, जो कि which required remove before staining by potassium iodide, sorry potassium iodide, यानी कि जब हम इसका क्या करते हैं, स्टैनिंग हम करते हैं, fixation के बाद में सारी प्रोसेस होती है, उसके बाद जब हम स्टैनिंग करते हैं तो उससे पहले हमें इसे क्या होता है, रिमूव करना होता है, वरना ये हमारी स्टैनिंग पे साइड इफेक्ट हो सकता है, उसमें हमको विजुअलाइजेशन में प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसको हम रिमूव करते हैं किसके द्वारा, पोटेशियम आयोडाइड के द्वारा। किसको रिमूव करते हैं, मर्क्यूरी क्लोराइड को, किससे पहले, बी फोर स्टैनिंग से पहले। Size of tissue not more than four M M, यानी कि हमारे इसके लिए साइज का जो है मर्क्यूरी क्लोराइड हम यूज कर रहे हैं तो उसमें साइज का जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, तो इसमें साइज जो है हमें not more than four M M thick से ज़्यादा यूज़ नहीं करनी है, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा यूज़ करेंगे तो पेनिट्रेशन नहीं होगा, फिक्सेटिव का, और सेल जो है उसके कारण श्रिंकेज हो जाएगी, ठीक है। ये ब्रिलियंट स्टैनिंग है विथ डाई के साथ, जब हम स्टैनिंग करते हैं तो ब्रिलियंट स्टैनिंग देता है। मेटाक्रोमेटिक डाइज जो हम यूज करते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के स्टैनिंग के लिए, तो उसके लिए बेटर या फिर ब्रिलियंट स्टैनिंग देता है कौन, मर्क्यूरी क्लोराइड, ठीक है। उसके बाद है tissue fix in mercury chloride contain black mercury, तो ठीक है। तो जब टिश्यू को हम मर्क्यूरी क्लोराइड में फिक्स करते हैं तो वो कंटेन होता है किससे, ब्लैक मर्क्यूरी को, जिसको रिमूव करना जो है वो नेसेसरी होता है। अब इस ब्लैक मर्क्यूरी को हम रिमूव करते हैं किसके द्वारा, removal by iodide for five minute, ठीक है। हम इसको रिमूव करेंगे किसके द्वारा, आयोडाइड को, किसको, मर्क्यूरी क्लोराइड को रिमूव करेंगे, सॉरी ब्लैक मर्क्यूरी को रिमूव करेंगे जो कि मर्क्यूरी क्लोराइड में प्रेजेंट है। जब इसका fixation हम टिश्यू का करते हैं मर्क्यूरी क्लोराइड से, तो इस ब्लैक मर्क्यूरी को हम रिमूव करते हैं किससे, आयोडाइड से। कितने मिनट तक रखेंगे, फॉर फाइव टू टेन मिनट तक रख सकते हैं। एंड कन्वे कन्वर्ट मर्क्यूरिक आयोडाइड, और उसके बाद ये मर्क्यूरी ब्लैक मर्क्यूरी जो है वो कन्वर्ट हो जाती है किसमें, मर्क्यूरिक आयोडाइड में। Rinse water then decolorized with sodium thiosulphate. Important है point of competitive competition exam कि जो मर्क्यूरी क्लोराइड है उसको यदि हम वाटर से रिंस करते हैं तो उसको डिकलराइजेशन करना पड़ता है किसके साथ, सोडियम थियोसल्फेट के साथ। क्लियर है फ्रेंड्स। आगे बात करते हैं पिक्रिक एसिड की, जो भी क्या है एक रिएजेंट है जिसका यूज हम फिक्सेटिव में करते हैं, ठीक है। पिक्रिक एसिड के देखते हैं स्पेसिफिक फीचर क्या क्या है। इट प्रिसिपिटेट प्रोटीन, ये भी प्रोटीन को प्रिसिपिटेशन करता है और उसके साथ कंबाइन होके with them to form crystalline picrates, ठीक है। ये प्रिसिपिटेशन करता है प्रोटीन को और प्रोटीन के साथ कंबाइन होकर किसका फॉर्मेशन करता है, क्रिस्टलिन पिक्रेट का। किसका फॉर्मेशन करता है फ्रेंड्स, क्रिस्टलिन पिक्रेट का, विद किसके साथ, एमिनो एसिड के साथ। ये यहाँ पे इसका फुल फॉर्म है का एमिनो एसिड है, ठीक है, लिख लेना कि ये जो है वो कंबाइन होगा किसके साथ, प्रोटीन के साथ, और फॉर्मेशन करेगा क्रिस्टलिन पिक्रेट का विथ किसके साथ मिलकर, एमिनो एसिड के साथ मिलकर। और ये पिक्रेट जो होता है वाटर सोल्यूबल होता है, जो पिक्रेट का फॉर्मेशन हुआ है वो वाटर सोल्यूबल होता है, सो ट्रीट विथ अल्कोहल, और वाटर सोल्यूबल होने के कारण हम इसको ट्रीट करते हैं किससे, अल्कोहल के, सॉरी अल्कोहल से बिफोर स्टैनिंग। जब स्टैनिंग हम करते हैं तो स्टैनिंग से पहले ये वाटर सोल्यूबल होता है, इसीलिए हम इसको अल्कोहल से ट्रीट करके फिर इसका यूज करते हैं। Good fixative for connective tissue and glycogen important है, तो ये गुड फिक्सेटिव होता है। मेन क्वेश्चन जो है ये यहाँ से बनते हैं, या तो आपसे वो रिएजेंट के नाम पूछेंगे, ठीक है, जो कि किसके लिए यूज किया जाता है, या फिर अगर उसका इंपॉर्टेंट स्पेसिफिक फीचर अगर कोई होगा तो उसका यूज किया। जैसे इसमें पिक्रिट है तो पिक्रिट जो है वो कंबाइन के किसका फॉर्मेशन करता है, तो क्रिस्टलाइन पिक्रेट का, किसके साथ मिलकर करता है, अमीनो एसिड के साथ। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से बनते हैं, तो इसके मेन मेन पॉइंट जो है वो आप याद रखें, ठीक है। तो और गुड फिक्सेटिव होता है किसके लिए, कनेक्टिव टिश्यू एंड ग्लाइकोजन का। जैसे मैंने अभी बताया कि प्रीवियस जो एग्जाम हुई थी उसमें मेथेनॉल का पूछा गया था, बोन मेरो का, तो ये इसका फंक्शन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार से जैसे एसीटोन है तो उसका हिस्टोकेमिकल के लिए यूज किया जाता है, कोल्ड एसीटोन यूज किया जाता है। और जैसे पोटेशियम ये पिक्रिक एसिड है तो ये कनेक्टिव टिश्यू के लिए यूज किया जाता है, ग्लाइकोजन के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो आगे बात करते हैं पोटेशियम डाइक्रोमेट। अब पोटेशियम डाइक्रोमेट क्या है, it is a oxidising agent, ठीक है। मैंने अभी बता दिया था आपको कि ऑक्सीडाइजिंग क्या होता है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन जो है वो क्या होता है। Fix cytoplasm without precipitation and for lipid, ये क्या ऑक्सीडाइजिंग फिक्सेटिव है और विदाउट प्रिसिपिटेशन, इसमें कोई प्रिसिपिटेशन नहीं होता है। किसको फिक्स करता है, साइटोप्लाज्म को, without precipitation. And for lipid के लिए भी इसको यूज किया जाता है, लिपिड के फिक्सेटिव के लिए। तो लिपिड में कौन कौन सा है इंपॉर्टेंट, या तो फास्फोलिपिड या फिर ये माइटोकॉन्ड्रिया तो लिपिड में नहीं आएगा, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया और फास्फोलिपिड के लिए मेनली जो है इसका यूज किया जाता है पोटेशियम डाइक्रोमेट का। किसके लिए, फास्फोलिपिड और माइटोकॉन्ड्रिया के लिए एंड साइटोप्लाज्म के लिए भी यूज किया जाता है। If required washing remove oxide, ये क्या, इसमें क्या है कि जो इसको वॉशिंग के लिए, वॉशिंग जब हम करते हैं तो वो रिक्वायर्ड होती है किसके लिए, ऑक्साइड को रिमूव करने के लिए। पोटेशियम डाइक्रोमेट में ऑक्साइड प्रेजेंट होता है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। तो इस ऑक्साइड को रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे, वॉशिंग करेंगे। तो इसके कारण क्या होता है, ये नॉट रिमूव लेटर, अगर हम इसको तुरंत जो है वो वॉश नहीं करते हैं तो इसको हम नॉट रिमूव लेटर यानी कि बाद में हम इसको रिमूव नहीं कर सकते। अब बात करते हैं ऑस्मियम टेट्राक्साइड की। तो ऑस्मियम टेट्राक्साइड का यूज हम किसके लिए कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी का, ठीक है। अब ये भी इंपॉर्टेंट है point of view main exam and competition exam. तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के लिए एंड फेट के लिए हम बात करें तो माइलिन के लिए इसका यूज किया जा रहा है। और glutaraldehyde, glutaraldehyde combination with osmium tetroxide, OT का फुल फॉर्म है ऑस्मियम टेट्राक्साइड, है ना। तो ये कंफ्यूजन पॉइंट है यहाँ पे थोड़ा सा कि ग्लूट्रेल्डिहाइड का यूज भी हम किसके लिए, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के लिए यूज करते हैं। कुछ एग्जाम में जो है आपको अगर ऑस्मियम टेट्राक्साइड और ग्लूट्रेल्डिहाइड दोनों मिले और अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के लिए कौन सा फिक्सेटिव यूज किया जाता है, तो आपको सबसे पहली प्रायोरिटी जो है वो किसको, ऑस्मियम टेट्राक्साइड को देनी चाहिए, क्योंकि ग्लूट्रेल्डिहाइड जो है वो ऑस्मियम टेट्राक्साइड के कॉम्बिनेशन के साथ मिलकर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के लिए यूज किया जाता है। बट ऑस्मियम टेट्राक्साइड को सिंगल यूज किया जाता है किसके लिए, और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के लिए, ठीक है। तो ये हमारा हो गया है फिक्सेटिव के बारे में, इसके रिएजेंट के बारे में इंट्रोडक्शन सारा हो, हो गया है फिक्सेटिव का। और अब हम मिलते हैं अगले लेक्चर में types of fixative के साथ। इसके पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, प्लीज ज्वाइन टेलीग्राम, और लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.